अरे भैया, अभी जो आपकी मूवी रिलीज़ होने वाली है उसका प्रमोशन कुछ नहीं, और यहाँ पे जो मूवी पता नहीं कब रिलीज़ होगी उसका ज़बरदस्त तरीके का प्रमोशन, और वो भी इस शख्स द्वारा। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका Ajay Devgn की दो मूवी के अपडेट के एपिसोड में। बेसिकली गाइस यहाँ पे कहने की बात यह है कि आ, Ajay Devgn का ये जो साल होगा वो वन ऑफ the guys यहाँ पे बहुत सारी मूवीज़ वाला साल होगा। <laughs> मतलब गाइस Ajay Devgn ने एक साल में इतनी मूवीज़ तो भाई कभी नहीं दी। मतलब गाइस अगर हम लोग देखें मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो मूवी या फिर तीन मूवी ही आती थी, लेकिन इस साल में भी शायद वो सारे रिकॉर्ड को तोड़ के चार पांच मूवी एक साल के अंदर लाएंगे। पहली शैतान सुपरहिट रही, मैदान डिसेंट दोस्तों कमाई उसने किया, आप लोग एवरेज कह सकते हो, फ्लॉप कह सकते हो, क्योंकि गाइस उस मूवी ने अपने जो बजट है उसको रिकवर नहीं किया। फिर गाइज यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि उनकी अब नेक्स्ट मूवी आएगी औरों में कहाँ दम था, जो जुलाई में रिलीज़ होने वाली है। मतलब मई आधा तो ख़त्म ही हो गया, मई जून तो मतलब दोस्तों यहाँ पे आप लोग कह सकते हो कि दो महीना से भी कम का समय बचा है। तो भाई करना चाहिए औरों में कहाँ दम था का प्रमोशन, उसके टीज़र या फिर पोस्टर वगैरह तो एटलीस्ट आने ही चाहिए थे, लेकिन यहाँ पे चल रहा है भाई Singham Again का प्रमोशन। तो गाइस बात करेंगे कि आखिर क्या अपडेट है इनसे रिलेटेड, और भाई Singham Again के जो मैन विलन हैं उन्होंने क्या गाइस यहाँ पे अपडेट दे दिया अपनी शूटिंग से रिलेटेड। तो लाइक सब्सक्राइब करो ताकि आपको इस तरीके के वीडियोस मिलते रहे। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. तो गाइस यहाँ पे सबसे पहले हम लोग Singham Again से शुरुआत करते हैं। अर्जुन कपूर ने दोस्तों अभी कल ही शायद मेरे ख्याल से एक पोस्टर दोस्तों शेयर किया जिसमें अर्जुन कपूर और यहाँ पे रोहित शेट्टी दोस्तों देखने को मिल रहे हैं। और कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो अर्जुन कपूर है, लंबी दाढ़ी उनकी गाय देखने को मिल रही है, मतलब शेडोज टाइप का लग रहा है, ये दोनों गाय दिखाई नहीं दे रहे, और नीचे लुंगी लगता है कि गाइस कुछ पहन रखा है। अब इस मूवी में क्या अर्जुन कपूर साउथ इंडियन है, अब उनका किरदार क्या वहाँ का है, वक्त बताएगा। लेकिन गाइस यहाँ पे इनके ट्वीट देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि बंदा बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है इनका, आ, मतलब इस रोल के लिए, इसमें ये जो विलन बन रहे हैं। और इन्होंने साफ तौर पे दोस्तों बता दिया है रोहित शेट्टी के कॉप यूनिवर्स का विलन। जी हाँ गाइस, यहाँ पे ये बंदा साफ कह रहा है। आगे गाइस ये लिखता है I have wrap up my work on Singham Again, ख़त्म हो चुकी है भाई साहब की shooting. My twentieth film and one of the biggest milestone of my career with a director who is the boss of the mass cinema. तो गाइज यहाँ पे मेरे हिसाब से आपके करियर की ये आ, मतलब बिगेस्ट माइलस्टोन गाइज ये जो बोल रहे हैं कि ऐसा है, तो इसके लिए आपको बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस भी देना होगा। मतलब गाइज अगर हम लोग इनकी मूवीज़ देखते हैं तो भाई परफॉर्मेंस गायब है। अगर आप ऐसे ही अनपरफॉर्मेंस, इसको ऐसे ही कहेंगे ना गाइज, मतलब ऐसा परफॉर्मेंस जो कि गाइज पर्दे में लोग हंसते हैं, वैसा ही परफॉर्मेंस देते रहोगे तो आपको आपके पिताजी भी भाई रोल नहीं दिलवा पाएंगे। ठीक है गाइज, तो यहाँ पे अर्जुन कपूर इस मूवी में मैन विलन होते हुए दिखाई दे रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि ये जो मूवी है उनके करियर की माइलस्टोन मूवी होती हुई दिखाई दे रही है। और कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से दोस्तों यही एक तरीका बचा हुआ है कि आप इंडस्ट्री में सर्वाइव कर पाओगे विलन, क्योंकि बहुत से ऐसे एक्टर हैं जिनको अब हीरो के रोल नहीं मिल रहे और मिलने भी नहीं चाहिए। भाई साहब अगर आप ऐसी ऐसी मूवी बनाओगे तो फिर क्या ही होगा। लेकिन क्या पता आप विलन के लिए बने हो तो मे भी शायद विलन में आप चल जाओ। क्योंकि गाइस देखो अब संजय दत्त की अगर हम लोग बात करते हैं तो उनको मैन लीड वाला रोल नहीं मिलता, और जो मिलता है तो उसमें वो विलन बनते हैं और विलन में आप अच्छे भी लगते हैं। हालांकि पहले वो बहुत बड़े स्टार थे, लेकिन वक्त के हिसाब से चीज़ें बदलती है। तो गाइस यहाँ पे इनको विलन का जो रोल है वो दिया गया है। और आगे ये लिखते हैं, I feel blessed to be a part of one of the most entertaining franchise in the Indian cinema, can't wait for our hard work to light up the silver screen soon. मतलब गाइज ये बंदा पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट है इस इस मूवी के लिए और कहीं ना कहीं इसने इसमें बहुत हार्ड वर्क किया है, ऐसा इनके ट्वीट से देखने को लग रहा है। तो हम लोग तो विश करेंगे, पहले से ही नेगेटिविटी नहीं फैलाएंगे। मे बी शायद कार्तिक कार्तिक आर्यन कहाँ से आ गए, अर्जुन कपूर विलन के लिए बने हो क्या पता, क्योंकि हीरो में तो अब चांस नहीं बचा भाई। तो गाइज यहाँ पे मूवी की शूटिंग अर्जुन कपूर वाली ख़त्म हो चुकी है, लेकिन अभी यहाँ पे दूसरी खबर सुनो गाइज। बताया जा रहा है यहाँ पे हो सकता है आपको Singham Again का सॉन्ग शायद कुछ आ, मतलब समय से बहुत समय पहले ही आता हुआ दिखाई दे। जी हाँ गाइज, मे बी शायद यहाँ पे प्लानिंग की जा रही है कि Singham Again के सॉन्ग को रिलीज़ किया जाए इसके रिलीज़ के बहुत दिन पहले। देखो भाई अब तो Singham Again पुष्पा के साथ नहीं भिड़ रही है बात ऑफिशियली मान लो आप लोग, हालांकि अभी तक रिलीज डेट के बारे में नहीं बताया गया है। और दिवाली में आएगी ऐसा कई बड़े क्रिटिक्स का दावा है। कुछ लोग कह रहे हैं कि रिपब्लिक डे 2025 में शिफ्ट हो गई है, लेकिन भाई कुछ ऑफिशियल तो दो। लेकिन अब यहाँ पे सॉन्ग की खबरें आ रही हैं कि इसका शायद सॉन्ग रिलीज़ हो जाए बहुत दिन पहले, मे भी शायद एक दो हफ्ते बाद, देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन इस प्रमोशन से क्या हो जाएगा जब आपका मूवी का रिलीज डेट ही अनाउंस नहीं है। जो रिलीज डेट अनाउंस है पाँच या छः तारीख को आ रही है, और में कहाँ दम था। वन ऑफ the guys कह सकते हो कि आप लोग एक ऐसी मूवी होने वाली है जो छोटा पैकेट बड़ा धमाका निकलेगी, Ajay Devgn साहब की। तो उसका टीजर ट्रेलर पोस्टर कुछ भी नहीं आया, मूवी को दो महीने से कम का समय बचा रिलीज होते हुए, लेकिन ये लोग सिंघम का प्रमोशन कर रहे हैं भाई, यहाँ पे उसके अपडेट्स दे रहे हैं उनके स्टार, लेकिन औरों में कहाँ दम था का दम कब पता चलेगा भाई, जब मूवी रिलीज़ के हफ्ता या फिर दो हफ्ता बचेगा तब। तो मुझे लगता है कि गाइज यहाँ पे Ajay Devgn को अपनी छोटे बजट की मूवीज़ को भी लाइट नहीं लेना चाहिए और इसका प्रमोशन भी काफ़ी समय पहले करना चाहिए। इवन पोस्टर छोड़ दो, पोस्टर देकर छोड़ दो, फैंस कम से कम खुश तो होंगे। क्योंकि देखो भाई Singham Again एक बहुत बड़ी मूवी है मानूंगा, लेकिन गाइज यहाँ पे Singham Again में कुछ ऐसे स्टार हैं जो कि गाइज यहाँ पे Ajay Devgn के फैंस के लिए मे बी शायद मनहूस हैं, लाइक मनहूस कह सकते हो या फिर और कुछ। हालांकि मैं तो इसमें यकीन नहीं करता, अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा होगा तो वो मूवी फिर भी चल जाएगी। अगर मैं कुछ नाम बताऊं आपको तो आप लोग बोलोगे कि यार क्यों क्यों बोल रहे हो, क्या पता उन्हीं के वजह से मूवी चल जाए। यानी कि गाइस देखो टाइगर श्रॉफ भी है भाई मूवी में, जिनकी मूवियाँ लगातार फ्लॉप होती हुई आ रही है। अक्षय कुमार के बारे में तो नहीं कहूँगा क्योंकि अक्षय कुमार का सूर्यवंशी बहुत बड़ी हिट हुई थी गाइस। इवन यहाँ पे अर्जुन कपूर तो खुद साक्षात। बताओ भाई इसमें क्या सोचना है आपका। और औरों में कहाँ दम था का वेरी फर्स्ट पोस्टर या टीजर इनको जल्द आना चाहिए, इसके ऊपर अगर कुछ भी ऑफिशियल पता चलेगा बताऊंगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।